Very very good evening to all of you. तो डियर स्टूडेंट, आज बिल्कुल एक फ्रेश और न्यू टॉपिक स्टार्ट होने जा रहा है। जैसा कि आप अपने सामने स्क्रीन पर देख रहे हैं, आज का टॉपिक है median. अब आपके मन में सभी के सवाल आया होगा कि सर मीन का तो मतलब हमें समझ में आता है कि मीन क्या होता है। मीन के बारे में अच्छे से क्लैरिटी भी है कि किसी ग्रुप को रिप्रेजेंट करना हो, किसी ग्रुप की इंफॉर्मेशन हमें जो है रिप्रेजेंट करनी है, तो इंडिविजुअल सबको एक्सप्रेस करना एक पर्टिकुलर टाइम में, एक पॉइंट ऑफ टाइम में बड़ा डिफिकल्ट है और सामने वाले के लिए समझना भी बड़ा मुश्किल है। तो पूरे ग्रुप को रिप्रेजेंट करने के लिए हम पूरे ग्रुप का जो डेटा होता है, जो भी इंफॉर्मेशन है उससे रिलेटेड जो डेटा होता है, उस डेटा का सम करके और नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन से डिवाइड करते हैं और ईच पर जो शेयरिंग आती है, इक्वल शेयरिंग, उसको हम बता देते हैं कि भैया मेरे ग्रुप की परफॉर्मेंस ये है। अगर मेरी क्लासरूम है और कोई मुझसे ये जानना चाहता है कि सर आप कितने यंग बच्चे को पढ़ाते हैं, तो मैं एक एक बच्चे के बारे में ना बता करके मैं अपने क्लासरूम के बच्चों की एज का सम करके divided by number of students करके मैं एक एवरेज एज बता सकता हूँ कि भाई मेरे क्लास में जो है ट्वेंटी ईयर्स ओल्ड स्टूडेंट्स हैं। हाँ, मैं ये नहीं कहता हूँ कि सब स्टूडेंट एक्चुअल में इतने ही हैं, बट इसी के नियर बाय हैं। और मीन का बस इतना ही रोल है कि एक आइडिया देना, एक आइडिया लग जाना, बस उसका कोई पर्टिकुलर ऐसा साइंटिफिक यूज नहीं है जिसके बारे में हमें कुछ नहीं पता, उसके बारे में एक आइडिया का हो जाना, एक आइडिया लग जाना, बस यही मतलब है, जो कि मीन से भी फुलफिल हो जाता है। तो जरूरी नहीं कि हम इंडिविजुअल डेटा को एक्सप्रेस करें। तो बच्चा कोई अब 20 का हो या कोई 19 का हो, कोई 21 का हो, कोई साढ़े अठारह का हो, साढ़े उन्नीस का हो, तो उससे जो है वो जो आइडिया है उसमें कोई चेंज नहीं आएगा, जो अंडरस्टैंडिंग है वो उसमें कोई चेंज नहीं आएगा। क्योंकि अगर मैं अगर मैं मीन 20 कह रहा हूँ तो कोई 19 का एक्चुअल में है तो उसका मतलब ये नहीं बच्चा हो गया वो, और किसी को कोई एक्चुअल में 21 का तो उसका मतलब ये नहीं बूढ़ा हो गया। कितने यंग क्लास है उसको यही जानना था, ये बात उसको समझ में आ जाएगी इससे। तो एक्चुअल डेटा का कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। अगर मैं किसी ग्रुप के बारे में बताना चाह रहा हूँ तो उसका एक आइडिया ही सामने वाला लेना चाहता है, तो वो मीन से भी काम फुलफिल हो जाता है। ये तो मीन का काम था जो कि हमने सीख भी लिया। लेकिन आज का टॉपिक मेरा है median. तो सर ये median क्या है, median किस पर्पस के लिए यूज में आता है, median को हम क्यों पढ़ रहे हैं? मीन का तो समझ में आ गया, हमने मीन को इसलिए पढ़ा क्योंकि किसी भी पर्टिकुलर डेटा को या किसी भी ग्रुप के इंफॉर्मेशन को एक सिंगल डिजिट में कैसे एक्सप्रेस कर सकते हैं, उसको उसके लिए हमने मीन को पढ़ा। बट median क्यों पढ़ रहे हैं हम? तो आइए आज की क्लास में सबसे पहले आप इसी सवाल का जवाब ले लेंगे कि median क्या है। उसके बाद क्वेश्चंस भी आपको बहुत अच्छे से समझ में आएंगे। बात करते हैं हम टॉपिक में।
median के बारे में कि median क्या है। अब median में बच्चे हम बात करते हैं, देखिए सबसे पहले एक एग्जांपल लेते हैं, समझते हैं इसको। एक पर्सन है, ठीक है, और इसके जो है घर में इसके पांच बच्चे हैं। इस पर्सन के कितने बच्चे हैं? पांच बच्चे हैं। चलिए मैं पांच बच्चे, दो, तीन, चार, भाई पांच बच्चे हैं। पांच बच्चे हैं तो इसमें कोई एक स्टूडेंट, कोई एक बच्चा जो है वो सेवन इयर्स ओल्ड है, एक बच्चा जो है वो नाइन इयर्स ओल्ड है, एक बच्चा जो है वो आपका ट्वेल्व इयर्स ओल्ड है, एक बच्चा थर्टीन इयर्स ओल्ड है और एक बच्चा जो है वो सिक्सटीन इयर्स। इसी तरीके से कोई सेवन इयर्स ओल्ड है, कोई सिक्स इयर्स ओल्ड है, कोई नाइन इयर्स ओल्ड है, कोई फिफ्टीन इयर्स ओल्ड है और कोई इलेवन इयर्स ओल्ड है। ये कुछ इस तरीके से एक घर में पांच बच्चे हैं, उन पांच बच्चों की एज ये रही, ठीक है ना, ये इनके पिताजी हैं। अब कहीं पर भी ये जाते हैं तो इनसे ये पूछा जाता है कि भाई साहब आपके कितने बच्चे हैं, तो ये कहते हैं जी मेरे पांच बच्चे हैं। तो पूछ लेते हैं लोग, दोस्त जहां भी जाते हैं बोलचाल में कि भाई कितने बड़े बच्चे हैं, तो इनको है ना सबके बारे में बताना पड़ जाता है कि मेरा एक बच्चा, इसका नाम ए है, वो सेवन इयर्स का है, एक का नाम बी है वो सिक्स इयर्स का है, एक सी है वो नाइन इयर्स का है, और एक डी है वो फिफ्टीन इयर्स का है, और एक ई है वो इलेवन इयर्स का है। तो मेरे घर में जो है पांच बच्चे हैं और A B C D E और उनकी एज ये ये है, वो बता भी देते हैं। फिर कहीं गए, फिर बैठे, फिर कहीं पे चाय पानी कर रहे हैं, फिर पूछ लिया भाई कितने बच्चे, उनकी एज क्या है, फिर बताने में लग गया, कोई सात का, कोई नौ का, कोई ग्यारह का, कोई पंद्रह का, वो इसी तरीके से। अब ये पर्सन जो है बोर हो गया क्योंकि कोई भी इससे पूछता है कि भाई तुम्हारे बच्चों की एज क्या है, तो पूरा का पूरा एक डिटेल लेकर के बैठना पड़ता है, भाई ये पांच बच्चे ये इतने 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 का है। मेरे पास आया भाई साहब, वो कहता है सर मेरी समस्या का समाधान कर दो। मैंने बोला क्या समस्या है? कहते हैं सर मेरे जो है पांच बच्चे हैं, कोई भी मुझसे एज पूछता है कितने बड़े बच्चे हैं पूछता है, तो मुझे पांचों की एज बतानी पड़ती है और बड़ा लंबा चौड़ा खिंच जाता है। कुछ ऐसा बताओ कि मैं एक बार बोलूं और लोग समझ जाएं कि भैया मेरे बच्चे कितने बड़े हैं। तो मैं उसको यही राय दूंगा कि भाई साहब इंडिविजुअली आप अपने डेटा को, क्योंकि आपके पास में ग्रुप है, बच्चा नहीं है, बच्चों का समूह है, तो इसको आपको किसी को व्यक्त करना है, एक्सप्रेस करना है, तो आपको इसका मीन निकालना पड़ेगा। मीन का मतलब क्या हो गया कि आपको इनका सम करना पड़ेगा। तो सात प्लस छः तेरह प्लस नौ बाईस, बाईस प्लस पंद्रह, तो बाईस और दस बत्तीस, पाँच सैंतीस, सैंतीस और प्लस दस सैंतालीस और अड़तालीस। तो ये कुल मिलाकर करके आपको सबका सम करना पड़ेगा और पांच बच्चे तो पांच से आपको डिवाइड करना पड़ेगा। तो इस तरीके से आपके पास में जो है ये आपके पास में टोटल आ जाएगा। फिर से एक बार ऐड कर लेते हैं, छः और छः और नौ पंद्रह, पंद्रह और आपके पास में छः इक्कीस, इक्कीस और आपके पास में सात अट्ठाईस, दो, तो दो और आपके पास में एक तीन और एक चार, अड़तालीस बटा पाँच और पाँच निम पैंतालीस, तो तीन पाँच छः तीस, तो क्या हुआ आपके पास में नाइन पॉइंट सिक्स। क्लियर है बात समझ में आपको है? तो नाइन पॉइंट सिक्स हमारे पास में जो है क्या है, एक एवरेज एज आ गया। मैं कहता हूं अब आप कोई भी आपसे पूछे ना कि पांच बच्चे उन कितने बड़े हैं, तो बोल देना कि औसतन नाइन पॉइंट सिक्स ईयर है, मतलब नौ साढ़े नौ दस साल के आस, नाइन पॉइंट सिक्स का मतलब ये हो गया कि नौ से दस साल के बीच में बच्चे जो हैं औसतन नौ साल के बच्चे हैं या औसतन दस साल के बच्चे हैं। तो उनको तो कुछ ऐसा थोड़ी करना है कि लैब में बच्चों को ले जाना है आपके, उनको तो यही समझना है कि भैया कितने बड़े बच्चे हैं आपके। तो आप बोल दोगे भैया एवरेज नाइन पॉइंट सिक्स ईयर्स हैं, तो वो समझ जाएंगे कि भैया आपके बच्चे कितने बड़े हैं। वो कहता है कि यार आपकी बात तो ठीक है, लेकिन मुझे इतना जमा और भाग करना नहीं आता है, मैं हूं बिल्कुल, आ, मुझे ये कैलकुलेशन मुझे समझ में नहीं आता, मैं पढ़ा लिखा नहीं हूं, मुझे कोई दूसरा रास्ता बताओ। आज आप तो निकाल के बता दोगे मुझे तो ठीक है, मैं बता दूंगा नाइन पॉइंट सिक्स, लेकिन कोई एक दो साल के बाद मुझसे पूछेगा तो बच्चों की एज ये रहेगी नहीं ना, वो तो चेंज हो जाएगी। तो उस समय फिर से मुझे जोड़ना और डिवाइड करना पड़ेगा, तो वो मुझे आता नहीं है। ये रास्ता तो भैया मैं चल नहीं पाऊंगा, आप कोई दूसरा सरल रास्ता बताइए, ये पढ़े लिखों का रास्ता है, हम तो भैया पढ़े लिखे नहीं है, कोई दूसरा रास्ता बताइए वो क्या हो सकता है। तो मैं कहता हूं दूसरा रास्ता भी आपके पास में है, एक और रास्ता है आपके पास में, आप एक काम और कर सकते हो अपनी प्रॉब्लम को लेकर के। जो बच्चों के कभी भी आपसे कोई पूछता है, मतलब जिस भी साल में है, किसी भी साल में दो हज़ार चौबीस में, दो हज़ार पच्चीस में, अपने एज, अपने बच्चों की एज को या तो बढ़ते क्रम में या घटते क्रम में आप लिख लो, नहीं लिख सकते तो खड़ा कर लो अपने सामने, बढ़ते क्रम में या घटते क्रम में। चलिए बढ़ते क्रम मतलब असेंडिंग ऑर्डर में, तो मैं, अ, जो असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज कर रहा हूं, तो एक कितने का है सात, उस एक, अ, छः का है, एक कितने का है सात साल का, और एक कितने का है हमारा, अ, नौ साल का, और एक ग्यारह साल का, और एक कितने साल का है पंद्रह साल का। तो इस तरीके से आपकी इच्छा है कि आप बढ़ते क्रम में लिखें घटते क्रम में, ऐसे कर लें आप जब भी आपको जो भी साल में आपको बच्चे की ए-, एज जाननी हो। तो बोले ठीक है सर ये तो बहुत आसान है, ये तो मैं कर सकता हूं, बढ़ते क्रम में घटते क्रम में आयु अनुसार अरेंज कर दूंगा, ऊंचाई के अनुसार नहीं। बात समझ गए, वो हमें एवरेज हाइट थोड़ी बतानी है, आयु के अनुसार। अब उसमें से जो बीच वाला होगा ना, तो वो बीच वाला जो है आप लोगों को बता देना कि ये आपके बच्चों की जो है लगभग लगभग ये एज है, बीच वाला क्या है 9 इयर्स। तो वो मुझसे बोलेगा क्या सर ये तो आपने, क्या मैंने भी मीन निकाल लिया आपकी तरह, जैसे कि आपने अभी थोड़ी देर पहले मुझे बताया था कि मीन निकालना पड़ेगा, तो क्या आपके इस तरीके से भी मीन आया है, क्या इस तरीके से भी मीन आया है, क्या ये मीन है? मैं बोलूँगा बिल्कुल नहीं, मीन नहीं है। क्लियर है? ये मीन के नियरेस्ट एक नंबर है। क्या है? मीन नहीं है, मीन के नियरेस्ट नंबर है, जिसको हम बोलते हैं median. जिसको हम क्या बोलते हैं? median. आपको समझ में आया median क्या हुआ? क्लियर है? तो जिस तरीके से चाय का जो काम है, कॉफी का भी वही काम है। जैसे कि बॉल पेन का जो काम है, तो बॉल पेन नहीं है तो उसका सब्स्टिट्यूट आप जेल पेन हो गया, तो जेल पेन से आप अपना काम चलाते हैं। उसी तरीके से मीन का भी वही पर्पज है कि एक ग्रुप को रिप्रेजेंट करने वाला नंबर है, जिसको इजीली आप किसी ग्रुप को कहीं पर भी एक्सप्रेस कर सकते हो। अब जापान की एवरेज एज, अब देखिए इतनी शॉर्ट में ही जापान की एवरेज एज 80 ईयर्स है एग्जाम्पल के लिए। तो देखेंगे कितने कम समय में पूरे जापान के लोगों की एक तरीके से आपको आइडिया हो गया लोग लगभग लगभग कितना जीते हैं। भारत की एवरेज एज 60 साल है, तो एकदम से कंपेयर भी हो गया पूरे जापान की आबादी, पूरे 140 करोड़ की भारत की आबादी, दोनों में एक क्षण में तुलना कर पाए आप कि भैया औसत आयु वहाँ की 80, यहाँ की 60 है, तो भैया यहाँ के लोग कम जीते हैं, वहाँ के लोग ज़्यादा जीते, इतना ही जरूरत था। तो एवरेज क्या करता है, किसी भी ग्रुप को कितनी आसानी से कम टाइम में, पॉइंट ऑफ टाइम में एक्सप्रेस कर देता है, इसे कंपेयर करना हमारे लिए पॉसिबल हो जाता है, अंडरस्टैंडिंग हमारे लिए काफी अच्छी रहती है। बात समझ में आए? तो वो मीन का काम है। तो सेम काम median भी करता है कि किसी ग्रुप को रिप्रेजेंट करने वाला एक नंबर है, लेकिन median जो है ये इसमें मैथमेटिकल ऑपरेशन फॉलो नहीं हो रहा है, इसमें बस मैंने क्या करा, बीच वाला एक नंबर मैंने उठा करके पकड़ लिया, इसको median कहते हैं, जो कि मीन के नियरेस्ट एक नंबर होता है। अब आप कहोगे लेकिन सर मीन तो नहीं है ना। अब बच्चे आप बताइए, आप मीन का कर, करोगे क्या? आपको तो एक रुझान ही लेना होगा ना, आपको तो एक आइडिया ही लेना पड़ेगा। बात समझे? तो आपको एक आइडिया लेना पड़ेगा, आपको एक रुझान ही लेना पड़ेगा ना कि बेसिकली आइडिया क्या है, आपका रुझान क्या है, ठीक है। तो इसी तरीके से अगर मीन, एग्जाम, मेरी बात समझिएगा, अगर आप पंद्रह हजार रुपए का कोई ब्रांड स्टार्ट करना चाहते हैं किसी एरिया में, पंद्रह हजार रुपए से स्टार्टिंग ऑफ ब्रांड, लोगों की एवरेज सैलरी बारह हजार निकल करके आई उस एरिया की, तो क्या ब्रांड शोरूम लगाओगे? नहीं लगाओगे। चलो ये तेरह हजार रुपये हो जाए तो लगाओगे? नहीं लगाओगे। तो भैया मीन थोड़ा ऊपर नीचे हो जाए तो इससे डिसीजन लेने पे, डिसीजन पे कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो मीन ना होकर के median हो जाए तो क्या फर्क पड़ेगा, आइडिया तो लगभग लगभग वही जाएगा। इसलिए मीन का सब्स्टिट्यूट क्या है हमारे पास में, median है। दोनों एक ही चीज है। अब आपके पास में median तो समझ में आ गया, अब लेकिन median को करने का प्रोसेस क्या होता है, सॉल्व करने का प्रोसेस क्या होता है, तो आप कहोगे सर ये तो बड़ा सिंपल प्रोसेस है, बीच वाला पकड़ लेना। बेटा वो बीच वाला आप इसलिए पहले तो ascending order step number one, ascending या डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज होना चाहिए, नहीं तो अगर नहीं होता तो आप बीच वाला जो है वो आपके लिए बड़ी समस्या हो जाएगी, है ना।
तो देखिए नाइन है और ये क्या है, नाइन पॉइंट सिक्स के नियरेस्ट है। तो आपका असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज होना चाहिए। नहीं अरेंज हुआ तो मान लो यहाँ पे आपका छः हो तो आप छः पकड़ लोगे बीच वाले के चक्कर में, तो बोलोगे छः है, जो कि मीन के नियरेस्ट नहीं है ना, मीन तो नाइन पॉइंट सिक्स है। तो बीच असेंडिंग ऑर्डर में पहले अरेंज करो, फिर उसका बीच वाला पकड़ो तो मीन के नियरेस्ट आएगा। पहले स्टेप नंबर वन, आप असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में इसको अरेंज करो, step number one. Step number two, बीच वाला पकड़ना है, वो तो आपको पांच नंबरों में बीच वाला आपको दिख रहा है कि भैया ये बीच वाला है। लेकिन अगर ये बहुत सारी श्रृंखला हो, बहुत सारे लोग हो, तो भैया बीच वाला कौन है, तो फिर भैया समझ में नहीं आएगा बीच में कौन है, तो कैसे पता लगता है। तो मतलब कि इसको कहते हैं कि मीन, अ, मतलब कि एक होता है ना, जैसे कि बीच में एक होता है, बीच में क्या है नाइन, और ये कौन से भी स्थान पर है, तीसरे स्थान पर है। तो बीच वाला कहां पर मिलेगा, पहले पे, दूसरे पे, तीसरे पे, चौथे पे, पांचवें पे। तो कौन से स्थान पर बीच वाला मिल रहा है, तो आप बोलेंगे ये क्या हो गया, बीच वाला कौन से स्थान पर है, तो थर्ड प्लेस पर है। तो जो ये थर्ड प्लेस आपने बताया ना, इसका स्थान के बीच वाला कहां मिलेगा, तो पहले एड्रेस लो, इसको हम बोलते हैं साइज ऑफ median और इसको हम बोलते हैं median. तो आपको पता लगा कि साइज ऑफ median बेसिकली क्या होता है। जैसे कि मैं बोलता हूं कि हाउस नंबर 234 में चले जाओ, 234 में चले जाओ, ये तो एड्रेस है, और 234 में जो मिलेगा वो उससे मिलना था आपको। तो इसी तरीके से बीच वाला कहां मिलेगा, वो एड्रेस कौन से नंबर पे है, बीच वाला, बीच वाला स्थान कहां पर है, वो एड्रेस, उसको हम बोलते हैं साइज ऑफ median. और उस एड्रेस पे जो है, जो बीच में जो है एक्चुअल में डेटा, उसको हम बोलते हैं median. तो सबसे पहले step number one ascending order में अरेंज करो। स्टेप नंबर टू क्या हो गया आपका कि भैया बीच वाला पता कैसे लगेगा, बीच वाला कहां पर है। तो इसको साइज ऑफ median की अगर मैं बात करूं तो साइज ऑफ median जो कि क्या होता है, एन, एन मतलब है टोटल कितने नंबर ऑफ टर्म्स है, plus one divided by twelfth term. तो यहां पर आप देखेंगे साइज ऑफ median, एन कितने हैं, पांच, plus one divided by twelfth term, third term. Clear है, समझ में आया? तो साइज ऑफ median मतलब कि बीच वाला कहां मिलेगा, थर्ड पे मिलेगा। अब थर्ड पे कौन है, तो थर्ड पे आपका नाइन है। तो median क्या हो गया, median ये नहीं है, median आपका नाइन है, ये आपका फाइनल आंसर है। तो तीन स्टेप हो जाता है, एक तो इसको असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर, कोई भी ऑर्डर में अरेंज करो। दूसरा आप देखो कि मिडल टर्म कहां पर मिलेगा, साइज ऑफ median, उसके बाद उस प्लेस पे जाकर के जो आपका डेटा है उस डेटा को आप लिख दो, वो आपका median हो गया। तो तीन स्टेप होता है, median इसी को कहते हैं। आपको मीनिंग और सबको समझ में आ गया। यहाँ पर मैंने दो सवाल रख के लिए रखे हैं, एक फर्स्ट एक सेकंड। मैं पहले फर्स्ट सवाल का आपको आंसर कर देता हूं।
हाँ जी, तो फर्स्ट क्वेश्चन है मेरे पास में, वो देखिएगा क्या है। फर्स्ट क्वेश्चन, फर्स्ट क्वेश्चन मेरे पास में है अट्ठारह, बारह, सत्रह, बाईस, बीस, ऑलरेडी असेंडिंग ऑर्डर में। अट्ठारह नहीं, सॉरी, फर्स्ट क्वेश्चन क्या है देख लिया, अट्ठारह है, बारह है, थोड़ा सा इसको बड़ा करते हैं। हम्म, मैं फर्स्ट क्वेश्चन की बात कर रहा हूं, तो क्या है, अठारह है, बारह है, सत्रह, बाईस, बीस, सत्रह, बाईस, बीस। मैं फर्स्ट क्वेश्चन की बात कर रहा हूँ। तो फर्स्ट स्टेप क्या होगा, इसको आपको असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना पड़ेगा। तो असेंडिंग ऑर्डर में कैसे अरेंज करेंगे, तो सबसे पहले आपका सबसे छोटा नंबर कौन सा है, बारह, फिर कौन सा है सत्रह, फिर कौन सा है आपका अट्ठारह, फिर आपके पास में कौन सा है बीस, और फिर कौन सा है आपके पास में बाईस। ये उसके बाद आप क्या निकालेंगे, आप निकालेंगे साइज ऑफ median. क्या निकालेंगे आप उसके बाद, साइज ऑफ median. तो साइज ऑफ median क्या होता है हमारे पास में, n plus one divided by two twelfth term, मतलब बीच वाला कहाँ मिलेगा। उसके बाद आप देखेंगे साइज ऑफ median क्या आया आपका, साइज ऑफ median बच्चे कहाँ आया आपका, एन मतलब कितने टर्म्स है, टोटल पांच है, तो five plus one divided by twelfth term, जो कि कितना आएगा, थर्ड टर्म। अब थर्ड टर्म पे क्या है आपका, तो थर्ड टर्म पे यहां पर क्या है आपका अट्ठारह, क्या है अट्ठारह, तो आपका अट्ठारह क्या हुआ, आपका median हुआ। ये आपका फाइनल आंसर है। भाई बात समझ में आपको आई या नहीं बताइए जरा, क्लियर है, कोई डाउट किसी बच्चे को? ठीक है, समझ में आया। अब सेकंड क्वेश्चन कैसे होगा, यहां पर बात करते हैं सेकंड क्वेश्चन की। ये लाइन देखते हैं करके भाई साहब क्या आता है। हाँ, सेकंड क्वेश्चन देखिए, सेकंड क्वेश्चन क्या है हमारे पास में, पिचासी, Eighty five, sixty nine, seventy four, sixty, fifty nine, sixty, fifty nine, eighty four. Clear है? अब यहाँ पर सबसे पहले वही काम करेंगे, इसमें भी असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करो। छोटा नंबर कौन सा है इसमें? सिक्स फिफ्टी नाइन, तो फिफ्टी नाइन और उसके बाद आपका है sixty, fifty nine, sixty, sixty के बाद आपका हो गया सिक्सटी नाइन, सिक्सटी नाइन के बाद आपका हो गया सेवेंटी फोर, सेवेंटी फोर के बाद आपका हो गया एट्टी फोर और फिर आपका हो गया एट्टी फाइव। असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करो। आपको क्या निकालना पड़ेगा? अब आपको यहाँ पर वही साइज ऑफ median क्या आएगा आपका, वही करेंगे आप n plus one divided by two th term. अब साइज ऑफ median देखते हैं कितने टर्म्स हैं यहाँ पर, छः हैं, तो six plus one divided by two th term, जो कि क्या आएगा आपका थ्री पॉइंट फिफ्थ टर्म। इससे पहले तक तो आसान था क्योंकि पाँच सात प्लस एक तो वो पूरा कट रहा था, अब नहीं कट रहा, थ्री पॉइंट फाइव। तो इसका मतलब थ्री पॉइंट फाइव क्या होगा, median कैसे निकालेंगे, median इक्वल्स टू थ्री पॉइंट फाइव तीन और चार के बीच में होता है, तो third term plus fourth term जिसके बीच में है डिवाइडेड बाय टू। तो थर्ड टर्म पे क्या है, एक दो तीन, सिक्सटी नाइन, और फोर्थ टर्म पे क्या है, seventy four divided by two. Clear है जी, समझ गए? तो आपको इस तरीके से आप यहाँ पर क्वेश्चंस को निकाल सकते हैं। Sixty nine plus seventy four divided by two, तो सेवेंटी वन पॉइंट, इसका जो फाइनल आंसर है सेवेंटी वन पॉइंट फाइव, ये आपका median हो गया। तो बच्चे आपको समझ में आया? पहले ये बताइए ज़रा कि आपको जो है आ, किस तरीके से आपका इंडिविजुअल सीरीज की बात कर रहा था यहाँ पर, क्योंकि एक इंडिविजुअल डेटा गिवन था, किसी डेटा के साथ में कोई फ्रीक्वेंसी नहीं थी कि इतने लोगों का डेटा है, ऐसा कुछ था नहीं। तो ये इंडिविजुअल सीरीज में कैसे निकालते हैं। अब बात करता हूं मैं बच्चे एक डिस्क्रीट सीरीज की, cal-, calculation of the median in the discrete series. तो ये आपके सामने डिस्क्रीट सीरीज है। तो अगर डिस्क्रीट सीरीज की मैं बात कर रहा हूं तो देखेंगे आप जरा, हाँ देखो बच्चे, डिस्क्रीट सीरीज है, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब अगर मैं आपको डिटेलिंग में समझाऊं, जरा पहले मेरी बात को समझने की कोशिश करें आप। मैं अभी समझा रहा हूं, उसको इरेज कर दूंगा, फिर मैं सवाल पर आऊंगा, ठीक है। मान लो मेरे पास में कोई डेटा है, लाइक मेरे पास में दस, बारह, पंद्रह, बीस, फ्रीक्वेंसी है तीन, दो, पाँच, चार। क्या मतलब है इसका? इसका मतलब यह है कि दस डेटा कितने लोगों के पास में है? इसका मतलब ये हुआ कि दस डेटा जो है तीन लोगों के पास में है, ठीक है। और बारह की फ्रीक्वेंसी दो है, इसका मतलब है बारह बारह जो डेटा है वो दो लोगों के पास में है, बारह एंड बारह, ठीक है। और पंद्रह पाँच है, तो इसका मतलब ये है कि जो पंद्रह है वो पांच लोगों के पास में है, ठीक है। बीस चार है, तो मतलब है कि जो बीस है वो चार लोगों के पास में, यही तो मतलब है ना इसका। अगर मैं इसको इंडिविजुअल सीरीज में लिखूं, यही तो मतलब हुआ इसका। क्लियर है बच्चे? अब जैसे कि यहां पर अब आपका मिडल टर्म कौन सा होगा, जरा इस बात को समझिएगा, इसमें से मिडल टर्म कौन सा होगा ये पता करना है आपको, क्योंकि median तो यही होगा, असेंडिंग ऑर्डर में तो है, मिडल टर्म वाला आपका median होगा। तो मिडल टर्म के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, वही साइज ऑफ, वही करेंगे आप, size of median N plus one divided by, अभी मैं इसको इरेज कर दूंगा, मैं सवाल पे आऊंगा, ये सवाल क्या है बस समझ लीजिए, ट्वेल्थ टर्म, तो एन कितना हुआ यहां पर आपके पास में, आप एन तो यही बोलेंगे ना आप, यहां पर कितना, इसको ऐड कर लो, तीन दो पांच दस चार चौदह, नहीं तो आप ऐसे गिन लो, बात तो बराबर ही है, ठीक है ना। Fourteen plus one divided by twelfth term, तो फिफ्टीन मतलब सेवन पॉइंट फिफ्थ टर्म। अब सेवन पॉइंट फिफ्थ कहाँ मिलेगा, ये एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो आपका सेवन पॉइंट फिफ्थ मतलब कि seventh plus eighth divided by two, यही होगा। तो सेवन्थ कहाँ मिलेगा, एक दो तीन चार पाँच छः सात पंद्रह, और अठारहवें भी कौन है, पंद्रह डिवाइडेड बाई टू, तो इन दोनों के बीच में कुछ गैप नहीं होता, दोनों का सम आपका क्या आएगा, पंद्रह ही तो आएगा। तो इसका आंसर क्या हुआ, पंद्रह इसका median हो गया। इस केस में इसका median पंद्रह होगा। ये बात समझ में आपको आई, क्लियर है। लेकिन ये तो मेरे पास में तीन दो पाँच चार लिया था तो मैंने इसको ऐसे करके कर दिया, लेकिन जब मेरे पास में फ्रीक्वेंसी इतनी ऐसी हो बारह बीस उन्नीस, तो इतना लंबा चौड़ा लिखने के लिए हमारा स्पेस थोड़ी है। तो मैं एक काम कर सकता हूं यहां पर, क्या काम कर सकता था, ये बात समझ में आपको आई, पहले बताइए, ये बात क्लियर है आपको। तो यहां पर मैं एक काम कर सकता था, उस काम को देखिए जरा, ध्यान समझने की कोशिश करेंगे आप कि मैं यहाँ पर ये कर सकता था कि 10, जैसे कि मान लीजिए कि एक होटल है और वहां पर आ, बहुत सारे रूम्स हैं अवेलेबल, आपका आपका होटल्स हैं, बहुत सारे रूम्स हैं, उसमें आप बुकिंग करते हैं। जो जब भी आप कमरा बुक करते हैं, जो भी लोग आते हैं यात्री, तो आप नोट तो करते हो ना कौन कौन से कमरे बुक हो चुके हैं, ताकि आप किसी को आप बोल दो कि कमरा खाली और नहीं मिले तो फिर बवाल हो जाएगा। तो आप पहले देखते हैं ना कमरा कौन सा बुक हो चुका है। तो 10 जो है, 10 बेसिकली ये कितने हैं, 3 हैं, 3 लोग हैं, तो कितने कमरे दे दिए इसको, 3 कमरे दे दिए। तो ऐसे 3 कमरा मेरा पहले 3 कमरे बुक हो चुके हैं। फिर 12 कितने थे, 2 थे, फिर अगले 2 कमरे और बुक हो गए, तो अब तक कितना कमरा बुक हो गया मेरा, 3 पहले बुक हो चुका, 2 और बुक हो चुका, तो टोटल की बात कर रहा हूं मैं, अब तक मेरे टोटल 5 रूम बुक हैं। उसके बाद 15 आए थे 5 लोग, ये 15 15 वाले 5 आए थे, इनको 5 कमरे दिए, तो 5 पहले बुक हो चुके थे, 5 अब दिए, कितने कमरे बुक हो चुके हैं, 10। फिर उसके बाद 20 आए, ये 4 लोग थे, मतलब तो इसको 4 कमरे दे दिए, तो आप कितने कमरे बुक हो चुके हैं, 14। तो आपका ये मतलब कि जो इसका जो सम है ना और जो ये लास्ट में जो आएगा ये ऑलवेज बराबर होना चाहिए, इसी को हम जो है कैलकुलेटिव फ्रीक्वेंसी कहते हैं, सी एफ। इसका मतलब है कि 10 के, अ, 10 जो है कितने कमरा नंबर तक है, 1 से लेकर 3 तक 10 है। इस 5 का क्या मतलब है कि 5 का मतलब ये हुआ बच्चे जो है ना दस, अ, जो है, अ, 10 जो है 3 रूम तक बुक है, और उसके बाद जो 12 है कहां से कहां तक है, रूम नंबर 4 से लेकर रूम नंबर 5 तक है। 15 कहां तक है, रूम नंबर 6 से शुरू हुआ और रूम नंबर 10 तक 15 है, 10 तक। फिर 20, 10 के बाद से लेकर के 14 तक 20 की बुकिंग है। तो आप बता सकते हैं आप 12 की बुकिंग कहां से कहां तक है, तो 12 की बुकिंग कहां से कहां तक है, 10 की बुकिंग तो 3 तक है, 12 की बुकिंग कहां से होगी, 4 से लेकर कमरा नंबर 5 तक। 15 की बुकिंग कहां से होगी, तो भैया 5 तक तो 12 की बुकिंग है, तो 15 की बुकिंग 6 से स्टार्ट होगी, कमरा नंबर 6 से और 10 तक। तो इसी तरीके से आपको मालूम पड़ गया कि कौन सा कौन सा रहता है। तो आप बताएंगे 15 कहां से कहां तक है, 15 6 से 10 तक में है। 20 कहां से कहां तक है, 11 से लेकर 14 तक में है। ये मालूम पड़ा, इसको सी एफ बोलते हैं। अब मैं यहां पर यही काम कर सकता था, क्या 14 प्लस में 1, टोटल कितने लोग हैं, 14 लोग हैं, डिवाइडेड बाय 2, तो 7.5। तो 7.5 कमरे नंबर पे कौन मिलेगा, वही तो बात है। तो 7.5 पे जो 6 से 10 तक में कौन मिल रहा है, 15 मिल रहा है, तो कौन मिलेगा, 15 मिलेगा। तो देखिए वही मेरा आंसर आया नहीं आया, 7.5 पे कौन मिलेगा, कमरा नंबर 7.5 पे, तो 6 से आपका 10 नंबर तक 15 ही मिल रहा है, तो 7.5 पे भी 15 ही मिलेगा, तो 15 इसका आंसर है। मेरी बात समझ में आया नहीं आपको? तो ये एक तरीका है हमारे पास में क्या, median को निकालने का। तो डिस्क्रिप्ट सीरीज में कुछ हम ऐसा ही करने वाले हैं, जैसा आप अपने सामने स्क्रीन पर एक सवाल देख रहे हैं डिस्क्रीट सीरीज का, ये देखो डिस्क्रीट सीरीज का क्वेश्चन। हाँ जी, पहले हम्म, हाँ जी, तो पहले क्या करेंगे आप यहाँ पर, सबसे पहले आप यहाँ पर सी एफ निकालिए, जो कि कैसे निकलेगा, पहला वाला आपके पास में ये, ये एफ होना चाहिए था, ये आपका वाई गलती से है, ठीक है, ये वाई आपका गलती से है, ये क्या होगा, ठीक है, ये क्या होगा आपका, ये आपका एफ है, ठीक है जी। हाँ जी, तो सबसे पहले आप क्या निकालेंगे, सी एफ। तो सी एफ कैसे निकालेंगे आप, एफ में पहला वाला सेम, फिर आप ये ऐड करो छः, फिर बारह ऐड करो अट्ठारह, फिर बीस ऐड करो अड़तीस, और फिर आप उन्नीस ऐड करो, मतलब बीस ही ऐड कर दो आप, तो अड़तालीस अंठावन और एक संतावन माइनस करने निक-, फिर नौ ऐड करो तो पहले तीन डाल दो साठ, फिर छः डाल दो छियासठ, फिर चार डाल दो तो आपका हो गया क्या सत्तर। और देखेंगे आप सिग्मा एफ भी आपका वही आना चाहिए, तो sigma F equals to seventy. Clear है जी। अब सॉल्व करेंगे आप इसको, तो साइज ऑफ median लेंगे आप, साइज ऑफ median क्या होगा आपका, N plus one divided by two th term, ठीक है। तो आपके पास में size of median equals to N, N कितना है आपका, seventy plus one divided by two th term. पहले बेसिक चीज़ समझ लीजिएगा, एडवांस आएंगे, बट सबसे पहले आपका क्या है, जब तक आप इसको रिमाइंड नहीं कर लेते हैं जो पहले आपने पढ़ा था, तब तक बात नहीं बनेगी। इकहत्तर बटा दो एथ टर्म सॉल्व करेंगे तो पैंतीस पॉइंट पाँच। तो चलिए देखते हैं पैंतीस पॉइंट पांचवें स्थान पर किसकी बुकिंग है। तो भाई साहब अट्ठारह, ये इस-, इसमें आता है ना पैंतीस पॉइंट पाँच, क्योंकि उन्नीस से स्टार्ट होकर अड़तीस तक में बुकिंग चालीस से बना के बैठा था। तो आपका median क्या है, median इक्वल्स टू फोर्टी आपका आंसर है, ये आपका फाइनल आंसर है। देख लो एक बार, समझ लो, कोई डाउट है तो आप प्लीज इसको पूछ लो। क्लियर है, एक बार देख लीजिए आप, आप पे टाइम है, जल्दी से आप इसको देखें और फिर पूछ लें। एक एक चीज मैंने आपको एक्सप्लेन करा हुआ है कि ऐसा क्यों करते हैं हम, रीजन के साथ, लॉजिक के साथ में।